नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Study for UPSC PCS में स्वागत है। जो अड़सठवीं bpsc का pt का एग्जाम होगा, किसी भी bpsc के एग्जाम में आप जाकर देख सकते हैं, बिहार के स्पोर्ट्स से संबंधित एक से दो सवाल मिनिमम पूछे ही पूछे जाते हैं, गारंटेड होता है कि पूछे जाएंगे। ओके, और इस बार स्टेटमेंट में भी पूछे जा सकते हैं और वन लाइनर में भी पूछे जा सकते हैं। इसलिए बिहार के स्पोर्ट्स से जुड़े जितने भी इस बुक में current affairs दिया हुआ है Edu teria Bihar में, उसको हम लोग इस वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे और वन लाइनर वाला वीडियो भी कंप्लीट करवा दूंगा मैं। ओके, चलिए देखते हैं। कॉमनवेल्थ गेम्स, कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 बर्मिंघम, बिहार के चंदन कुमार सिंह ने लॉन बॉल्स में बिहार के लिए सिल्वर मेडल जीता है। जरूर ध्यान में रखना, ऐसे ही पूछ सकता है आप लोगों को। और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। बिहार के चंदन कुमार सिंह ने लॉन बॉल्स गेम से संबंधित हैं और सिल्वर मेडल जीता है। ये कहाँ के रहने वाले हैं? तो ये मुंगेर डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं। कहाँ पर आयोजित हुआ था? बर्मिंघम इंग्लैंड में इस बार ये खेल हुआ था, कॉमनवेल्थ गेम्स 2022। ये पूछेगा सवाल आपसे, देख लेना एग्जाम में। सब जूनियर कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप 2022 न्यूजीलैंड में आयोजित हुआ। पटना के जो कीर्तिराज सिंह हैं उन्होंने सत्तावन किलोग्राम में, अ, वेट लिफ्टिंग स्पर्धा में छः स्वर्ण पदक जीता है, छः गोल्ड मेडल जीता है कीर्तिराज सिंह ने सत्तावन किलोग्राम वेट लिफ्टिंग में, वजन उठाने में। ओके, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022 ये गुजरात में आयोजित हुआ था, नेशनल गेम्स इस बार का। बिहार को कुल दो कांस्य पदक मिले हैं, दो। रग्बी प्रतिस्पर्धा में बिहार महिला रग्बी टीम ने दिल्ली को हराकर कांस्य पदक जीता है। बिहार की टीम ने किसको हराया? दिल्ली को हराया। और बिहार नेटबॉल महिला टीम ने भी कांस्य पदक जीता है। बिहार की पदक तालिका में इकतीसवां स्थान प्राप्त हुआ है, इकतीसवां स्थान प्राप्त हुआ था नेशनल गेम्स में जो गुजरात में आयोजित हुआ है। Very very important. Khelo India youth games 2021 Haryana, Bihar को कुल दो पदक मिले हैं। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है आपका हरियाणा में। आयोजन जून 2022 में हुआ था इसका। बिहार कुल दो पदक जीता था। भोला सिंह भारोत्तोलन में स्वर्ण पदक जीते थे। शुभम कुमार ने कुश्ती में कांस्य पदक जीता था। बिहार को तालिका में अट्ठाईसवां पोजीशन मिला था। आठवां विश्व कैरम चैंपियनशिप, कैरम से संबंधित गेम मलेशिया में आयोजित हुआ था ये। भारत को, भारत के पुरुष और महिला दोनों टीमों ने खिताब जीते हैं। बिहार के पटना के अड़तीस वर्षीय रश्मि कुमारी ने एकल युगल में टीम खिताब सहित तीन खिताब जीता है। ओके, तो मलेशिया में आयोजित हुआ था और बिहार के कौन खिलाड़ी हैं? तो रश्मि कुमारी हैं। अगला है कि B W F para badminton विश्व चैंपियनशिप 2022, पैरा बैडमिंटन विश्व चैंपियनशिप 2022 टोक्यो में आयोजित हुआ है ये। Para Olympic champion Pramod Bhagat और मनीषा रामदास ने भारत के लिए गोल्ड मेडल जीता है, इस गेम में गोल्ड मेडल जीता है। सीनियर नेशनल कुश्ती चैंपियनशिप 2022 गेम है। बिहार के नीरज कुमार ने 55 किलो भार वर्ग में कांस्य पदक को जीता है। इनका नाम क्या है? नीरज कुमार नाम है और ये कुश्ती से संबंधित प्रतियोगिता था। चौबीसवें ग्रीष्मकालीन डेफ यानी कि बधिर ओलंपिक 2021 का आयोजन ब्राजील में किया गया। वैशाली के ऋतिक आनंद ने बैडमिंटन में स्वर्ण पदक जीता था। वैशाली के रहने वाले ऋतिक आनंद ब्राजील में स्वर्ण पदक जीता था इन्होंने।
World para athletics grand prix 2022 Morocco में आयोजित हुआ ये। मोरक्को में आयोजित हुआ, मोरक्को कैपिटल आपको बतानी चाहिए। जमुई के पैरा एथलेटिक्स शैलेश कुमार ने रजत पदक जीता था यहाँ पर, जमुई के हैं ये। सातवीं राष्ट्रीय सब जूनियर रग्बी प्रतियोगिता गांधीनगर में आयोजित हुआ, गुजरात में। बिहार की बालक एवं बालिका दोनों टीमों ने स्वर्ण पदक जीता है गांधीनगर गुजरात में रग्बी प्रतियोगिता में। Junior national target ball championship 2022 ये हिमाचल प्रदेश में आयोजित हुआ था ये गेम। इस खिताब को बिहार पुलिस टीम ने जीता था। राष्ट्रीय सब जूनियर भारोत्तोलन प्रतियोगिता भुवनेश्वर में आयोजित हुआ। बिहार के भोला सिंह ने 102 किलो भार वर्ग में 276 किलो वजन उठाकर स्वर्ण पदक जीता और राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया था। नेशनल कराटा चैंपियनशिप 2022 बिहार के जमुई जिले के जाबिर अंसारी ने गोल्ड मेडल जीता था। यहाँ पर जमुई जिले के रहने वाले जाबिर अंसारी। छियालीसवां जूनियर राष्ट्रीय कबड्डी बालिका प्रतियोगिता 2022 पाटलिपुत्र इंडोर स्टेडियम में हुआ था यह आयोजन। कहाँ पर हुआ था? पाटलिपुत्र इंडोर स्टेडियम में। विजेता हरियाणा रहा था, उप विजेता बिहार रहा था। कबड्डी बालिका प्रतियोगिता है ये। टोक्यो पैरालंपिक जापान में हुआ था पिछले से पिछले साल, पिछले साल 2022 में। बिहार के दो पैरा एथलेटिक्स ने पदक जीता था। शरद कुमार ऊंची कूद में, प्रमोद भगत बैडमिंटन में पुरस्कार जीत के आए थे वहाँ से। ओके, बिहार से संबंधित अन्य खेल है यहाँ पर, उसके भी मैं बता देता हूँ। पटना में मीराबाई चानू के साथ एमवे रनवे ने किस अभियान को लॉन्च किया था? तो मीराबाई चानू पता ही है, भारोत्तोलन में इनको टोक्यो ओलंपिक में सिल्वर मेडल मिला था। कौन सा अभियान को लॉन्च किया? तो पै, पैसन को दो पोषण, यही इस अभियान का नाम था। हाल ही में चर्चा रहे में रहे मुकेश कुमार गोपालगंज किस खेल से संबंधित है? इनका क्रिकेट टीम में सिलेक्शन हुआ था। हाल ही में उन्हें इंडियन क्रिकेट टीम में शामिल किया गया और आईपीएल के लिए दिल्ली कैपिटल ने 5.5 करोड़ में इस खिलाड़ी को खरीदा है। बीसीसीआई द्वारा आयोजित सीनियर महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट में सुपौल की राजलक्ष्मी का चयन हुआ है। किस जिले के रहने वाली हैं ये? सुपौल की। और सीनियर महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट जो होगा उसके लिए इनका चयन हुआ है। गुजरात में हो रहे छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों में कौन सा राष्ट्रीय खेल है ये? छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल है। भाग लेने वाले बिहार दल के chief the mission Bihar Olympic संघ के चेयरमैन प्रदीप कुमार सेवानिवृत्त आईएएस बने हैं। कौन है ये? तो प्रदीप कुमार हैं ये, सेवानिवृत्त आईएएस हैं ये। बिहार के बालिका टीम गुवाहाटी में संपन्न जूनियर नेशनल फुटबॉल प्रतियोगिता में उपविजेता रही। फाइनल में दादर नागर हवेली ने बिहार को एक जीरो से हरा दिया था। ओके, हाल ही में स्वर्ण पदक जीतने वाली खुशी कुमारी किस खेल से संबंधित हैं? ये वेट लिफ्टिंग से संबंधित हैं, भारोत्तोलन से। बिहार का पहला अंडर 16 क्रिकेट खिलाड़ी जिसने दो पारियों में शतक लगाया है, तौफीक नाम है, जमुई का खिलाड़ी है ये।
और विजय मर्चेंट ट्रॉफी खेलते हुए उसने लगाया था। दिल्ली में आयोजित सैंतीसवें स्टेट शूटिंग चैंपियनशिप में गोपालगंज जिले की रहने वाली शशि पांडे ने 10 मीटर एयर पिस्टल में गोल्ड मेडल जीता है। इंदौर में 7 से 9 अक्टूबर को संपन्न हुई 3 दिवसीय पिकल बॉल नेशनल चैंपियनशिप, कौन सा? Pickle ball national championship bihar ने 2 स्वर्ण, 2 रजत व 2 कांस्य सहित कुल 6 पदक जीते हैं। समस्तीपुर जिले के शशिभूषण प्रसाद को भारतीय रेसलिंग टीम का कोच बनाया गया है। किस टीम का? तो रेसलिंग की जो टीम होती है हमारी, उसका कोच बनाया गया है शशिभूषण प्रसाद को। समस्तीपुर के हैं ये। बिहार क्रिकेट खिलाड़ी ईशान किशन एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में दोहरा शतक 126 गेंदों में लगाने वाले सबसे तेज खिलाड़ी बने हैं ये। दोहरा शतक पूरा करने वाले चौथे भारतीय खिलाड़ी हैं ये। ईशान किशन को मुंबई इंडियंस ने आईपीएल 2022 की नीलामी में 15.25 करोड़ में खरीदा, जो 2022 सीजन के सबसे महंगे खिलाड़ी ईशान किशन ही हैं। रणजी ट्रॉफी 2021-22 में बिहार के लिए डेब्यू कर रहे सकीबुल गनी ने अपने पहले ही प्रथम श्रेणी के मैच में तिहरा शतक लगाने वाले पहले बल्लेबाज बने हैं। गनी ने मिजोरम के खिलाफ बिहार के रणजी ट्रॉफी मैच में डेब्यू मैच में 405 गेंदों पर 341 रन बनाए थे, सोच सकते हो। तो बिहार के स्पोर्ट का जो मुख्य मुख्य हिस्सा है वो यही है। यहाँ से आपको 1 से 2 सवाल आपको मिलेंगे एग्जाम में। इसको 2 से 3 बार इस वीडियो को देख लेना, जिससे आपको याद हो जाए। छोटे-छोटे वीडियो में बुक का रिवीजन करना चाहिए, जिससे आपके ऊपर ज़्यादा भार भी ना पड़े। Okay, thank you so much.